हेलो दोस्तों, नमस्कार। study on track चैनल में मैं आप सबका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। आज से हम medival history में Delhi Sultanate के टॉपिक को कवर करने की कोशिश करेंगे। इसमें हम अलग अलग डायनेस्टी को सेपरेट वीडियोज़ के थ्रू कवर करने कवर करेंगे। अभी UP RO ARO और UPPSC का एग्ज़ाम आने वाले हैं, जिसमें Delhi Sultanate से फैक्ट बेस्ड क्वेश्चन आते हैं मैक्सिमम। तो हम आज पहले टॉपिक से आपको स्टार्ट करेंगे, slave dynasty या फिर इसी को मामलुक डायनेस्टी भी बोलते हैं। तो स्टार्ट करते हैं आज का लेक्चर, ठीक है। तो पहले हम देखते हैं slave dynasty या फिर इसी को मामलुक डायनेस्टी भी बोला जाता है, ये कब से कब तक रही है, ठीक है। तो पहले हम ये देख लेते हैं कि ये कब से कब तक रही है। तो इसकी अगर हम बात करें तो ये बारह सौ छः, twelve zero six to twelve ninety, ठीक है। तो यहाँ से अब इसका जो पहला फाउंडर कौन था, तो पहली बात हम करेंगे कुतुबुद्दीन ऐबक की, ठीक है। कुतुबुद्दीन ऐबक की बात करेंगे तो ये क्या थे, ये फाउंडर थे इसके, ठीक, फाउंडर ऑफ Delhi Sultanate, Delhi Sultanate, ठीक है। कुतुबुद्दीन ऐबक को माना जाता है। इनकी कैपिटल कहाँ थी, तो इनकी अगर कैपिटल की बात करें, अब ये Delhi Sultanate के थे लेकिन इन्होंने अपनी कैपिटल दिल्ली नहीं बनाई, इनका कैपिटल था लाहौर, ठीक है। तो ये वहाँ से रूल करते थे। अब इन्हीं को Delhi Sultanate के ये फाउंडर थे और ये फाउंडर भी थे किसके, slave dynasty के, slave dynasty के, ठीक है। अब इन्होंने क्या किया, इन्होंने पहले तो एक टाइटल लेते हैं। कौन सा टाइटल लेते हैं, टाइटल लेते हैं सुल्तान की, ठीक है। He had taken a title of sultan, ठीक है। और ये टाइटल तो ले लेते हैं, बट उस समय क्या होता था कि जब आप राजा बनते हो तो आपको मंसूर लेना पड़ता था। मंसूर किसको बोलते थे, ये मंसूर, मंसूर बोलते थे। मंसूर एक टाइप का रिकॉग्निशन लेटर होता था, ठीक है, रिकॉग्निशन लेटर, ये लेटर होता था। ये आपको किसी डायनेस्टी से लेना पड़ता था, जैसे किसी कैलिफ से, कैलिफ से लेना पड़ता था, ठीक है। जैसे कुछ अब्बासिद कैलिफ थे, ये थे, तो इन्होंने कहीं से मंसूर नहीं लिया, इन्होंने मंसूर कहीं से नहीं लेते हैं ये, ठीक है। ये खुद अपने आप को सुल्तान घोषित कर लेते हैं, ठीक। That means कि अगर इन्होंने मंसूर नहीं लिया है तो ये कहीं से कोई डायनेस्टी इनको, कोई कैलिफ जो है वो इनको रिकॉग्नाइज नहीं करता है एज ए रूलर, ठीक है। अब इन्होंने कुछ इंपॉर्टेंट काम किए, जैसे कि इन्होंने एक कुव्वत उल इस्लाम मास्क बनवाया। ये कई बार एग्जाम में पूछा गया है, कुव्वत उल इस्लाम। ये क्या था, ये एक मॉस्क था, ठीक है। और ये मॉस्क ये कहाँ बनवाते हैं, ये बनवाते हैं दिल्ली में, ठीक है। इसके बाद इन्होंने एक और चीज़ बनवाई, इन्होंने अजमेर में, अजमेर में इन्होंने अढ़ाई दिन का झोपड़ा बनवाया, ठीक है, अढ़ाई दिन का झोपड़ा, ये अढ़ाई दिन का झोपड़ा बनवाते हैं। और ये क्या होता है, ये अढ़ाई दिन का झोपड़ा है क्या, ये बार बार एग्जाम में पूछ चुका है कि अढ़ाई दिन का झोपड़ा एक्चुअल में था क्या। तो ये भी एक मास्क था, यानी कि एक मस्जिद थी ये भी, ठीक है। और ये कहाँ पे बनवाते हैं, अजमेर में बनवाते हैं। ये स्टार्ट करते हैं क्या, कुतुब मीनार दिल्ली में, सुना होगा आप लोगों ने। तो कुतुब मीनार जो है ये स्टार्ट करवाते हैं, ठीक है। और क्यों स्टार्ट करवाते हैं, ये मतलब एक विक्ट्री टावर होता है और अजान देने के लिए बनाया जाता है, मेड फॉर अजान। और इसको बनवाते हैं, जैसे कुतुब मीनार है तो कुतुब नाम कहाँ से आया, तो ये इन्होंने कुतुबुद्दीन ऐबक अपने नाम पे नहीं बनवाया, एक सूफी संत हुआ करते थे कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी, कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी, ठीक है। तो ये सूफी संत थे, इनके नाम पे कुतुब मीनार का निर्माण करवाते हैं, ठीक है। और अगर कुतुबुद्दीन ऐबक को देखें तो इनको वहाँ की जनता जो पीपल है इनको लाख बख्श के नाम से जाना जाता था, ठीक है। लाख बख्श, लाख बख्श दैट मीन्स कि बहुत उदार दिल के थे ये, तो इनको वहाँ की जनता प्यार से लाख बख्श बोलती थी, ठीक है। इन्होंने अपनी बेटी की शादी किससे करते हैं, इल्तुतमिश से करते हैं। और इनकी डेथ जो होती है, अगर इनकी हम डेथ के बारे में देख लें तो ये पोलो खेल रहे थे, हॉर्स पोलो, जब हॉर्स पोलो खेलते समय इनकी डेथ हो जाती है, ठीक है। अब डेथ हो गई तो इसके बाद इन्होंने क्या था कि कुतुबुद्दीन ऐबक ने अपनी बेटी की शादी कर रखी थी, इल्तुतमिश थे। फिर इल्तुतमिश जो है अब नया राजा बनता है इल्तुतमिश। इल्तुतमिश जो है एक सुल्तान बनता है और ये बनता है twelve ten to twelve thirty six A D तक, ठीक है। अब ये क्या हुआ, इसने क्या बोलता है, अगर हम कुतुबुद्दीन ऐबक का देखें तो ऐबक का कैपिटल कहाँ था, लाहौर में था, ठीक है। बट इन्होंने अपना कैपिटल कहाँ पे बनाया, इन्होंने अपना कैपिटल बनाया दिल्ली को, ठीक है। इनका कैपिटल दिल्ली रहा और इनको बोला जाता है स्लेव्स ऑफ अ स्लेव, ठीक है, slave of a slave. Qutubuddin Aibak खुद एक स्लेव था और ये इल्तुतमिश कुतुबुद्दीन ऐबक के स्लेव थे, तो स्लेव ऑफ ए स्लेव मतलब स्लेव के भी दास का भी दास था ये, ठीक है। और ये बहुत एबल किंग और वेरी गुड एडमिनिस्ट्रेटर थे। ये क्या करते हैं कि ये री इस्टेब्लिश करते हैं किसको, टर्किश रूल को, ठीक है, टर्किश रूल।
टर्किश रूल, ये टर्किश ओरिजिन के होते हैं, ठीक है। ये भी टाइटल लेते हैं। ये कौन सा टाइटल लेते हैं? सुल्तान का, सुल्तान का ये टाइटल लेते हैं और ये मंसूर लेते हैं, ठीक है। अब हमने उसमें देखा था कुतुबुद्दीन ऐबक में कि वो मंसूर नहीं लेता, बट ये मंसूर लेते हैं। और मंसूर कहाँ से लेते हैं ये? तो एक अब्बासिद डायनेस्टी है, ठीक है। कौन सी डायनेस्टी से? अब्बासिद डायनेस्टी, ठीक है। ये कहाँ पे होती है? ये बगदाद है, वहाँ पे अब्बासी डायनेस्टी थी, तो वहाँ से उन्होंने लिया था। इस वजह से मंसूर लेने की वजह से अब उन्होंने मंसूर ले लिया, दैट मीन्स कि first legal king of Delhi Sultanate इनको बोला गया, ठीक है। First legal king of Delhi Sultanate, ठीक है। ये बार बार क्वेश्चन पूछा जाता है कि अब देखो Delhi Sultanate में जैसी बात आएगी, slave dynasty आएगा या मामलुक डायनेस्टी, ठीक है, उसमें पूछा जाएगा पहला सल्तनत कौन था, तो लोग गलती करते हैं कि कुतुबुद्दीन ऐबक टिक करके चले आते हैं, बट कुतुबुद्दीन ऐबक ने मंसूर नहीं लिया था, दैट्स वाई वो लीगल किंग नहीं था। बट इल्तुतमिश क्या करता है, he has taken Mansur from the Abbasid dynasty of Baghdad, so he was the first legal king of Delhi Sultanate, ठीक है। और उसमें जैसे अब्बासी डायनेस्टी एक खलीफ थी, वैसे अलग-अलग उसमें खलीफ थी, कहीं से भी आप ले सकते हैं। जैसे फातिमा डायनेस्टी थी, ठीक है, ये इजिप्ट में होती थी, उमैयद डायनेस्टी थी स्पेन में थी। अब इनके कुछ काम देख लेते हैं कि इल्तुतमिश ने आखिर किया क्या क्या। तो इन्होंने क्या किया कि ये इंट्रोड्यूस करते हैं रेगुलर कॉइन्स को, ठीक है। क्या बोलते हैं? टनका, टनका एंड जीतल, ठीक है। ये दो कॉइन चलाते हैं। टनका का क्या होता है? सिल्वर कॉइन होता है, और जीतल क्या होता है? ये कॉपर का होता है, ठीक। और वैसा कुछ पैमाना वो बना देते हैं कि एक टनका इज इक्वल टू फोर्टी जीतल होता है। ये एक नया सिस्टम स्टार्ट करते हैं, इक्तादारी सिस्टम। जो इक्ता सिस्टम है, Iqta system was started by Iltutmish, ठीक है। ये इक्ता सिस्टम आखिर होता क्या है, क्यों स्टार्ट करते हैं, कुछ तो रीजन रहा होगा। तो ये प्रोविंशियल एडमिनिस्ट्रेशन के लिए, provincial administration, for provincial administration ये क्या स्टार्ट करते हैं, इक्तादारी सिस्टम स्टार्ट करते हैं, ठीक है। अब आगे अगर हम देखें तो ये जो इक्तादार को इक्तादार बनाया जाता था वो काम क्या करता होगा, तो प्रोविंसेस में लॉ एंड ऑर्डर मेंटेन करना, सारे एडमिनिस्ट्रेटिव वर्क करना, वो सब कुछ क्या करता था सुल्तान डायरेक्ट नहीं, वो इक्तादार करते थे और इक्तादार सुल्तान को रिपोर्ट करते थे। इनके दो काम थे इक्तादार। अगर प्रोविंशियल एडमिनिस्ट्रेशन में अगर दो चीज़ों में हम डिवाइड कर दें तो एक तो लॉ एंड ऑर्डर हो गया, ठीक है। दूसरा क्या करता होगा, स्टेट चलेगा कैसे, स्टेट को चलाने के लिए पैसे चाहिए, तो रेवेन्यू, ठीक है। ये दो काम होते थे इक्तादार के।
इसके बाद इसने अपना जो टॉम बनवाया वो दिल्ली में, इसका टॉम मतलब सिचुएटेड है कहाँ पे, तो दिल्ली में बनवाता है ये अपना टॉम। अगर इसका देखिए एक इंपॉर्टेंट काम, तो इसने एक चहलगानी सिस्टम, तुर्कन चहलगानी या दल चालीसा, फोर्टी लोगों का मतलब चहलगानी सिस्टम स्टार्ट करता है। मतलब फोर्टी पीपल होते हैं, ठीक है, फोर्टी पीपल होते हैं। इन लोगों को क्या, ये मोस्ट जो जो फोर्टी रिच पीपल होते हैं उनको सबको एडमिनिस्ट्रेटिव वर्क दे देता है, ठीक है, एडमिनिस्ट्रेटिव वर्क करने के लिए देता है। तो ये तुर्कन ए चहलगानी बनाता है जो फोर्टी रिच पीपल होते हैं, और वो कहाँ को प्रमोट करता है, वो टर्की के पीपल को प्रमोट करना शुरू करता है, ठीक है। इसका एक और इसके टाइम का एक इंसिडेंस है, एक सेकंड पेन कलर चेंज कर लेता हूँ। हाँ, इसके टाइम का एक इंसिडेंस है कि एक मगदरनी था, ठीक है, मगदरनी, ठीक है, ये एक राजा था, कहाँ का, मंगोलिया का था। ये मंगोलिया का, मंगोलिया की लोकेशन कहाँ है ये आप कमेंट बॉक्स में हमें बताएंगे। तो मंगोलिया का राजा था, इसको इसने शेल्टर देने से रिफ्यूज कर दिया था क्योंकि चंगेज खान उस समय इसका पीछा कर रहा था और इसने शेल्टर मांगा था इल्तुतमिश ने, और इल्तुतमिश ने रिफ्यूज कर दिया था क्योंकि इल्तुतमिश उस समय डायरेक्ट उलझना नहीं चाहता था चंगेज खान के साथ, ठीक है। ये क्या करता है, ये कंप्लीट करता है कुतुब मीनार का, कुतुब कुतुब मीनार को ये कंप्लीट करता है स्ट्रक्चर उसका, ठीक है। ये क्या करता है और क्या क्या काम करता होगा, ये सुल्तानगढ़ी फोर्ट बनाता है, ठीक है। सुल्तानगढ़ी मतलब एक टॉम्ब होता है, किस नाम से, सुल्तान गढ़ी, जी A R H I, Sultan Garhi. तो ये एक टॉम्ब होता है, ठीक है। और क्या बनाता है, अगर आप मेहरौली साइड में जाएंगे तो वहाँ पे है हौज शमसी, ठीक है, हौज ए शमसी, ठीक है। ये क्या है, हौज शमसी क्या है, एक वाटर टैंक होता है, ठीक है, वाटर टैंक बनवाता है, काफ़ी बड़ा वाटर टैंक बनवाता है, रॉयल वाटर टैंक बोला जाता है इसको, ठीक है। तो हौज शमसी के नाम से पूछता है, तो ये पूछता है कि किसने बनवाया था, तो ये बनवाया था इल्तुतमिश ने। और इल्तुतमिश का एक बड़ा अच्छा काम उस वो करता है कि वो नॉमिनेट करता है एज ए सक्सेसर अपना किसको, रजिया को, रजिया सुल्ताना। रजिया को क्या करता है, नॉमिनेट करता है अपना सक्सेसर। और ये कौन सा, मतलब कहाँ से आया ये, ये इस्लामिक प्रैक्टिस तो है नहीं, ये पर्शियन ट्रेडिशन है, ठीक है। ये मतलब पर्शियन ट्रेडिशन से, पर्शियन ट्रेडिशन से नॉमिनेट कर देता है कि इसका जो सक्सेसर था वो कौन बनेगा, रजिया बनेगी, ठीक है। बट बीच में क्या होता है कि इल्तुतमिश का बेटा जो होता है रुकन उद्दीन फिरोज शाह, वो कुछ समय के लिए राजा बन जाता है। अब रजिया क्या करती है, पब्लिक में आती है, ठीक है। रजिया सुल्ताना क्या करती है, पब्लिक में आती है और डिमांड करती है जस्टिस के लिए, ठीक है। अगर रजिया की हम देखें, रजिया, ठीक है, पब्लिक में आती है, ठीक है, एड्रेस करती है Addressed public and demanded justice, demanded justice. ये बोलती है पब्लिक से कि हमारे फादर ने हमको अपना सक्सेसर नॉमिनेट किया है, ठीक है। और सुल्तान की कुछ नीतियाँ जो थी, रुकन उद्दीन फिरोज शाह की कुछ ऐसी नीतियाँ थीं जिनसे दिल्ली की जनता खुश नहीं थी और जनता क्या करती है, रिवोल्ट करती है, ठीक है, रिवोल्ट करती है और सुल्तान ultimately sultan was killed by the mob. और फिर रजिया सुल्तान जो है, रजिया सुल्ताना, ये शासक बनती है Delhi Sultanate की। एक बड़ा इंसिडेंस होता है, पहली बार कोई फीमेल सुल्तान बन रही है। और ये कब बनी? ये 1236 में बनी और कब तक रही? ये 1240 तक रहती है, ठीक है। तो ये पीरियड इंपॉर्टेंट है कि रजिया सुल्ताना कब कब तक रही थी, तो 1236 से 1240 तक रही थी। And she was an able ruler, ठीक है, ये बहुत अच्छी रूलर थी और एक बहुत अच्छी गुड एडमिनिस्ट्रेटर थी, ठीक है। ये क्या करती थी, always visited court, always visited court, that means कि पूरा जो लॉ एंड ऑर्डर था, पूरा रूल था, पूरी टेरिटरी को रन करना ये खुद स्वयं करती थी। ऐसा नहीं कि कोई और पपेट बना दिया है, किसी ने इनको पपेट बना दिया और कोई और रूल कर रहा है, ठीक है। और ये हमेशा एक ड्रेस वियर करती थी जिसको बोला जाता था क्यूबा, कई बार। ये क्या होता था, ये लॉन्ग कोट होता था, ठीक है। और एक चीज़ करती थी कुला, ठीक है, ये कैप या हैट टाइप की होती थी, ठीक है। तो ये इसको पहन के बार बार, मतलब ये हमेशा पहन के कोर्ट में आती रहती थी। इन्होंने भी जैसे इल्तुतमिश ने किया था, उसने भी टर्किश पीपल को, रिच पीपल को प्रमोट किया था, ये भी करती हैं कि टर्किश रिच पीपल को प्रमोट करती हैं, ठीक है। और उनके साथ साथ कुछ जो अफ्रीका के रिच पीपल होते हैं उनको भी ये प्रमोट करना शुरू करती हैं। अब यहाँ पे क्या होता है, एक आता है अल्तुनिया, ठीक है। तो अल्तुनिया क्या होता है, अल्तुनिया, एल अल्तुनिया, ये क्या होता है, एक पावरफुल नोबेल होता है, ठीक है। तो अब ये क्या करता है कि रजिया सुल्ताना जो है ये अल्तुनिया रिवोल्ट करता है और डिफीट कर देता है, डिफीटेड रजिया, ठीक है। एंड अब डिफीट कर देता है तो later Razia married to Altunia. तो रजिया किससे शादी करती है, अल्तुनिया से। अब ये लोग फिर से दिल्ली की तरफ आते हैं रिकैप्चर करने अपनी टेरिटरी। इनका कुछ कॉन्फ्लिक्ट होता है किससे, जाट्स के साथ हरियाणा में एक प्लेस है कैथल, ठीक है, ये कैथल एक प्लेस है हरियाणा में, तो वहाँ पे जो ultimately they both are killed by, both were killed by mob, killed by Jats. ठीक है, तो जाट्स के साथ उनका फाइट होता है और वो वहीं पे मारे जाते हैं। इसके बाद देखें अगर तो रजिया के बाद एक सुल्तान बनता है बहराम शाह। ठीक है, बहराम शाह बनता है, ये 1242, 1242 एडी तक रहता है। ठीक है, अब इसने एक नया पोस्ट बनाता है, इसके मतलब एज सच कुछ बड़ा वर्क तो नहीं है, बट एक नया पोस्ट क्रिएट करता है। कौन सा? नायब ए मामलिकात, नायब ए मामलिकात। ठीक है, ये बनाता है, अपने मन से तो बनाएगा नहीं क्योंकि ये इतना पावरफुल नहीं है। ठीक है, तो ये पोस्ट किसके प्रेशर में बनाता है? तो जो चहलगानीज होते हैं ना, ठीक है, तो चहलगानीज बनाते हैं। और ये क्या होता है? डेप्यूटी सुल्तान, डिप्टी सुल्तान का पोस्ट बनाते हैं। और ultimately he failed the demand of Chahalganis और that's why he was killed by Chahalganis. ठीक है, इसके बाद ये ऐसे ही चल रहा था। इसके बाद नसरुद्दीन महमूद बनता है राजा। ठीक है, एक सेकेंड, हाँ, नासिरुद्दीन महमूद, तो ये राजा बनता है। अब ये कौन होता है? नासिरुद्दीन महमूद होता कौन है? तो ये सन ऑफ इल्तुतमिश है। ठीक है, सन ऑफ इल्तुतमिश। ठीक है, और ये अब राजा तो बन गया, but very religious kind of man होता है ये। ठीक है, ही appointed Ghiyasuddin Balban as his नायब। अब डेप्यूटी अपना किसको, नायब मामलुकात हमने देखा था कि वो डेप्यूटी सुल्तान का पोस्ट है, तो अपना डेप्यूटी किसको बनाता है? डेप्यूटी बनाता है बलबन को, गयासुद्दीन बलबन को। ठीक है, अब गयासुद्दीन बलबन को ये अपना डेप्यूटी नियुक्त करता है। और ये जो गयासुद्दीन बलबन रहता है ये बहुत अच्छा एडमिनिस्ट्रेटर होता है। ठीक है, अब यहाँ पे हम देख रहे हैं कि नासिरुद्दीन महमूद जो है वो रिलीजियस पर्सन है, बहुत ज़्यादा रिलीजियस है, वो हमेशा अपना रिलीजन के कामों में ही लगा रहता है। तो अब पूरा एडमिनिस्ट्रेशन पूरे टेरिटरी का कौन संभाल रहा है? बलबन, क्योंकि उसको कौन सी पोस्ट मिल गई है? वो डेप्यूटी बन गया है, डेप्यूटी सुल्तान बन चुका है, मतलब नायब मामलिकात बन चुका है।
ठीक है, अब ये क्या करता है, यही पूरा बलबन ही पूरा मेंटेन करता है लॉ एंड ऑर्डर को। अब यहाँ पे इसके साथ मैट्रिमोनियल, ये बलबन जो है मैट्रिमोनियल अलायंस में चला जाता है, किसके साथ, नासिरुद्दीन महमूद के साथ। ये इसकी बहन से शादी कर लेता है। इसके बाद में परहैप्स ये माना जाता है कि सुल्तान वाज किल्ड बाई बलबन, और एक नया शासक मिलता है। कौन शासक मिलता है, तो गयासुद्दीन बलबन, गयासुद्दीन बलबन। ठीक है, ये एक इंपॉर्टेंट नाम है क्योंकि ये रूल करता है 1266 टू 1287 एडी तक। ठीक है, अब एक इसके कुछ पॉलिसीज जो हैं एग्जाम में बार बार पूछी जाती हैं, जैसे कि इसकी दो पॉलिसीज बहुत फेमस, एक पॉलिसी सबसे इंपॉर्टेंट तो है कि blood and iron policy, blood and iron policy लेके आता है। और ये एक स्टार्ट करता है क्या, एक पारसीज में एक फेस्टिवल होता है नवरोज़ फेस्टिवल। ठीक है, नवरोज़ फेस्टिवल ये स्टार्ट करवाता है। तो ये क्वेश्चन में अभी रिसेंट कोई कोई एग्जाम हुआ था स्टेट का, यूपी पीसीएस में या बिहार पीसीएस में, तो उसमें ये पूछा हुआ, अभी एक साल पहले क्वेश्चन पूछा हुआ था कि नवरोज़ फेस्टिवल स्टार्ट किसने करवाया था, तो वो गयासुद्दीन बलबन ने स्टार्ट करवाया था। और जैसा कि हम पहले देख चुके हैं, Balban was a very good administrator. ठीक है, तो वो अब मेंटेन करता है लॉ एंड ऑर्डर को, लॉ एंड ऑर्डर को स्ट्रिक्टली मेंटेन करता है। इसके बाद अब ये एक टाइटल लेता है, कौन सा, जिल्ले इल्लाह, जिल ए अल्लाह। दैट मीन्स इसका जिल ए अल्लाह का मतलब क्या है कि शैडो ही, अपने आप को गॉड नहीं बताता, शैडो ऑफ गॉड बताता है। एक सेकेंड, ये हाँ, तो शैडो, शैडो ऑफ गॉड। ठीक है, और एक टाइटल और लेता है नियामत ए खुदाई। ठीक है, नियामत ए खुदाई। कभी कभी टाइटल पूछ देता है कि ये टाइटल जो है, टाइटल दे देगा कि नियामत ए खुदाई किस सुल्तान ने इस टाइटल को लिया था, तो आपको बताना पड़ेगा कि वो गयासुद्दीन बलबन ने लिया था। जिल्ले अल्लाह का टाइटल किसने लिया था, तो गयासुद्दीन बलबन ने लिया था। ठीक है, ये एक थ्योरी देता है, किंगशिप थ्योरी। ठीक है, divine kingship theory, king kingship theory, ठीक है, वाज गिवन बाय बलबन। ठीक है, अब ये एक नया सिस्टम इंट्रोड्यूस करता है अपने कोर्ट में, कौन सा, तो वो दो सिस्टम इंट्रोड्यूस करता है, सिजदा। पहला तो सिजदा करना किसी को, तो सिजदा सिस्टम एक लेके आता है, ठीक है, और एक लेके आता है पैबोस। तो सिजदा तो क्या होता है, किसी को झुक के सलाम करना, ठीक है, वो सजदा करना है, सिजदा करना उसको बोलते हैं कि किसी को झुक के सलाम करना। पैबोस क्या होता है, पैबोस में ये होता था कि आपको सुल्तान के फीट को चूमना होगा, उसके पैरों को चूमना होगा, ठीक है। तो ये दो प्रथा स्टार्ट करता है और ये पर्शियन ट्रेडिशन है, ये नॉन इस्लामिक प्रैक्टिस है, ठीक है, ये पर्शियन ट्रेडिशन है, पर्शियन ट्रेडिशन है, ठीक है। अब ये एक सबसे बड़ा काम क्या करता है कि हमने देखा था कि चहलगानीज पूरा कंट्रोल कर रहे थे Delhi Sultanate के मैक्सिमम सुल्तान्स को, ठीक है। उसने डिप नायब मामलुकात का नया पोस्ट क्रिएट कर दिया कि आप डिप्टी सुल्तान बनोगे, ये बनोगे, ठीक है। बलबन को भी डेप्यूटी सुल्तान ही नियुक्त किया गया था, लेकिन बलबन सारी चीज़ों को जानता था, तो उसको ये पता था कि चहलगानीज आने वाले समय में प्रॉब्लम्स क्रिएट करेंगे, तो वो क्या करता है, वो डिस्ट्रॉयड कर देता है, डिस्ट्रॉय कर देता है, destroy the power of Chahalganis, ठीक है। तो ये चहलगानीज को डिस्ट्रॉय करता है, जिससे इसको थ्रेट रहता है कि कहीं ना कहीं आने वाले वक्त में हो सकता है कि ये फिर से तख्ता पलट हो जाए या इसकी हत्या हो जाए, कोई नया सुल्तान, एक पपेट सुल्तान बनाया जाए, तो इस वजह से पावर को उनके ख़त्म कर देता है, ठीक है। और ये क्या करता है, फोर्स बनाना स्टार्ट करता है, ठीक है, फोर्स का चेन बनाता है काफ़ी काफ़ी सारे प्लेस में, अपने टेरिटरी में, बॉर्डर एरिया में ये स्टार्ट कर देता है, बहुत सारे फोर्स बनाता है, जैसे नॉर्थ वेस्टर्न रीजन में बनाता है, ठीक है, वहाँ पे नसरुद्दीन महमूद को अपना गवर्नर नियुक्त करता है। तो ऐसे डिफरेंट काम ये करता है। अब ये बहुत सारे जगहों पे, कुछ जगहों पे जैसे पूछा जाता है कि अटैक भी इसने किए, जैसे कि अटैक किया, अटैक ऑन बंगाल, ठीक है, अटैक ऑन बंगाल, बंगाल में उस समय कौन था, तो तुगरिल खान था, ठीक है, तुगरिल खान था। और इस ये, ये तुगरिल खान जो था, he was killed by Balban, ठीक है। अब यहाँ पे बंगाल में अगर देखें तो बलबन ने इसको पूरा रिकैप्चर कर लिया और अपने बेटे जिसका नाम था बुगरा खान, बुगरा खान को वहाँ का गवर्नर नियुक्त करता है, ठीक है। अब इसके बाद जो नॉर्थ वेस्टर्न प्रोविंस की देखें तो वहाँ पे किसको गवर्नर नियुक्त किया था, महमूद को, ये भी उसका बेटा था। तो ये किल्ड बाय मंगोल अटैक, ये killed, killed in Mongol attack, ठीक है। तो ये है। इसके बाद अगर हम देखें तो ये बलबन के बारे में हम देख रहे थे। इसके बाद यहाँ पे क्या होता है कि बलबन की फिर यहाँ पे डेथ हो जाती है, मतलब कोई वॉर नहीं चल रही होती है बट बलबन की डेथ होती है, ठीक है। अब जब बलबन की डेथ हुई तो फिर कोई ना कोई तो आएगा, ठीक है। लेकिन बलबन बहुत स्ट्रांग रूलर था, जो उसके सक्सेसर आते हैं वो इतने स्ट्रांग नहीं हो पाते हैं, <coughs> सॉरी, और बहुत जल्दी क्या कर लिया जाता है, दिल्ली को कैप्चर्ड बाई कैप्चर्ड बाई किसको, किसके द्वारा। अब नई डायनेस्टी कौन सी आ रही है यहाँ पे slave dynasty के बाद, तो वो आती है खिलजी डायनेस्टी आती है, तो जलालुद्दीन फिरोज शाह खिलजी, खिलजी, ठीक है, जलालुद्दीन खिलजी, ठीक है, जलालुद्दीन फिरोज शाह खिलजी नाम रहता है। तो अब ये पूरी तरह से कैप्चर कर लेता है दिल्ली को, और यहीं पे क्या होता है, एंड ऑफ slave dynasty. तो यहाँ पे हमने कुछ इंपॉर्टेंट रूलर्स के बारे में, जैसे कि यहाँ पे कुतुबुद्दीन ऐबक से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, फिर इल्तुतमिश से पूछा जाएगा क्वेश्चन, फिर इसके बाद जो इंपॉर्टेंट एक नाम आता है वो बलबन है, रजिया सुल्ताना से भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ठीक है। तो ये तीन चार नाम है जिसमें हमें फैक्ट्स देखने हैं कि किसने क्या-क्या काम किए थे, क्या उनकी उपलब्धियाँ थी, ठीक है, क्या उनके वर्क थे, क्या उन्होंने एडमिनिस्ट्रेशन के लिए किया, कैसे उन्होंने अपनी टेरिटरी को बढ़ाया, कौन से अटैक किए, ठीक है, क्या चेंजेस किए, जैसे इक्तादारी सिस्टम क्यों लेके आना पड़ा। तो ये ये सब चीज़ें हैं। तो ये हमने आज पूरा कवर किया slave dynasty, या फिर इसी को मामलुक डायनेस्टी बोलते हैं, ठीक है। अब अगले वीडियो में हम खिलजी डायनेस्टी के बारे में देखेंगे। Thank you for watching, signing off.